हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जिगर शाह है, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ और मैं S K Rathi and company chartered accountants नाम की एक हमारी एक फर्म है, उसमें मैं पार्टनर हूँ। मेरा फर्म मुंबई बेस्ड है, मेरे पास मेरे साथ कुछ पंद्रह लोगों की टीम है, हम साथ में मिलके काम करते हैं और हमने काफ़ी सारे क्लाइंट जो हैं उनको ज़ोहो यूज़ करने में हेल्प किया है, उसको ज़ोहो को इम्प्लीमेंट करने में हेल्प किया है और हम लोग काफ़ी सारे हमारे क्लाइंट्स के लिए Zoho Books में accounting भी करते हैं और उनके बाकी सारे जो कंप्लायंसेस हैं उसको भी मैनेज करते हैं। तो आज के वीडियो में हम ये देखेंगे कि Zoho Books आखिर है क्या। अगर एक क्लियर डेफिनेशन बोले तो Zoho Books एक क्लाउड बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर है। accounting सॉफ्टवेयर आपको पता होगा, इंडिया में टैली सबसे बड़ा accounting सॉफ्टवेयर है, जो मोस्ट ऑफ द बिजनेसेस जो हैं टैली को यूज़ करती हैं एज एन accounting सॉफ्टवेयर। इसके अलावा बहुत सारे accounting सॉफ्टवेयर हैं इंडिया में भी, इंडिया के बाहर भी। जैसे यूएस में लोग क्विकबुक्स ज़्यादातर यूज़ करते हैं, ऑस्ट्रेलिया में ज़ेरो करके एक accounting सॉफ्टवेयर है, वो लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं। और जो बड़ी कंपनियां होती हैं, जैसे समझो रिलायंस ले ले हम, या जो बड़ी लिस्टेड कंपनीज होती हैं, वो ईआरपी सॉफ्टवेयर यूज़ करती है। ईआरपी सॉफ्टवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जिसमें अकाउंट्स एक छोटा सा भाग होता है, लेकिन उसमें बहुत सारी चीज़ें कवर होती हैं, जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो, एम्प्लॉयज़ मैनेजमेंट हो, परचेज का प्रोसेस हो, सेल्स का प्रोसेस हो, सेल्स ऑर्डर प्रोसेस हो, इन्वेंट्री हो। तो ईआरपी एक कॉम्प्रिहेंसिव बड़ा सॉफ्टवेयर होता है। और सैप सबसे बड़ी कंपनी है जो ये सॉफ्टवेयर बनाती है। उसके बाद ओरेकल करके एक कंपनी है, वो भी बहुत बड़ी कंपनी है जो बड़ी बड़े ऑर्गेनाइजेशंस के लिए ये सॉफ्टवेयर्स बनाती है। तो Zoho Books एक क्लाउड बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर है, लेकिन ज़ोहो कंपनी के बहुत सारे अलग-अलग सॉफ्टवेयर्स हैं, टूल्स हैं। ज़ोहो अपने आप में एक बहुत बड़ी कंपनी है। मैं एक दूसरा वीडियो बनाऊंगा ज़ोहो के बारे में कि वो क्या करती है, कितनी बड़ी है वगैरह वगैरह। वो इंडिया बेस्ड सॉफ्टवेयर कंपनी है, चेन्नई में उसका हेडक्वार्टर्स है। तो उसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं। सीआरएम कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट का प्रोडक्ट है, ज़ोहो पेरोल है, ज़ोहो एक्सपेंस है, ज़ोहो डेस्क है, ज़ोहो प्रोजेक्ट्स हैं। तो बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। हम जो बात करने वाले हैं वो हम बात करेंगे ज़ोहो के फाइनेंस रिलेटेड प्रोडक्ट्स के बारे में। सो ज़ोहो के जो फाइनेंस रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं वो कुछ चार प्रोडक्ट्स हैं। वो है Zoho Books, Zoho inventory, Zoho payroll और ज़ोहो एक्सपेंस। इसमें से जो सबसे बड़ा पीस है वो Zoho Books का है, because that is the core product, और पेरोल, एक्सपेंस और इन्वेंट्री इसके अराउंड बनाए गए हैं। ऑल्दो पेरोल, एक्सपेंस और इन्वेंट्री अलग से भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर चारों चीज़ें अगर इंटीग्रेटेड हो तो उसका सही में वैल्यू बाहर निकल के आता है।
तो जैसे मैंने पहले बोला, एक क्लाउड Zoho Books एक क्लाउड बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर है। तो अगर हमको समझना है कि एग्जैक्टली सॉफ्टवेयर करता क्या है और है क्या, तो हम उसको सीधा सीधा कंपेयर करेंगे एक टैली जैसे सॉफ्टवेयर से। टैली जैसे टैली भी एक accounting सॉफ्टवेयर है, लेकिन टैली जो है वो डेस्कटॉप बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर है। डेस्कटॉप बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर और क्लाउड बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर में बेसिक डिफरेंस ये होता है कि सॉफ्टवेयर का जो डेटा है वो डेस्कटॉप बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर में आपके लोकल पीसी में या लोकल सर्वर में सेव्ड होता है, और क्लाउड बेस्ड accounting सॉफ्टवेयर में ये होता है कि जो डेटा है वो क्लाउड पे सेव होता है, मतलब ज़ोहो कंपनी का जो सर्वर है वहाँ पे होता है। अगर मेजर डिफरेंसेस देखें तो अगर टैली को अगर आपको कहीं से भी एक्सेस करना हो तो उसका अभी रिमोट लॉगिन वगैरह हम कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा डिफिकल्ट प्रोसेस होता है। लेकिन ये जो डिज़ाइन है, अगर कोई कोई भी क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर आप यूज़ करें, आप उसको कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो और कोई भी टाइम पे एक्सेस कर सकते हो। उसमें आपको कुछ अलग you know settings वगैरह अप्लाई नहीं करनी होती है, because ये बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे बनाया गया है कि कोई भी व्यक्ति उसको कहीं से भी यूज़ कर सके। दूसरा अगर बड़ा डिस्टिंक्शन देखें हम तो मोबाइल से यूजेबिलिटी एक क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर जो होता है उसकी काफ़ी ईजी होती है। टैली में हमको एक नया कोई एड ऑन खरीदना पड़ेगा जिसके बाद हम कुछ मोबाइल से accounting वगैरह कर पाएंगे या मोबाइल में अपना डेटा को व्यू कर पाएंगे। बट यहाँ पे वंस अगेन ये डिफ़ॉल्ट फंक्शनैलिटी होती है, उसका एक Zoho Books का अपना एक मोबाइल ऐप है, आप उसके थ्रू आपके डेटा को देख सकते हो और ट्रांजैक्शंस भी कर सकते हो। तीसरा जो बड़ा डिस्टिंक्शन है वो ये है, because Zoho Book cloud based software है, उसके साथ काफ़ी सारे इंटीग्रेशंस किए जा सकते हैं। और जैसे मैंने बताया कि ज़ोहो के अपने खुद के कुछ चालीस एक प्रोडक्ट्स हैं जिसके साथ हम इंटीग्रेट कर सकते हैं और पूरे इकोसिस्टम को हम चला सकते हैं, हमारे बिजनेस के ऊपर हम कंट्रोल रख सकते हैं। यहाँ पे टैली की लिमिटेशंस हैं because वो डेस्कटॉप बेस्ड सॉफ्टवेयर है, उसमें भी इंटीग्रेशंस होते हैं लेकिन वो करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है। सो, अभी हम देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी बिजनेसमैन, कोई भी एंटरप्रेन्योर ये क्यों चाहेगा कि वो टैली को छोड़ के Zoho Books यूज़ करे। तो अगर मैं एक बिजनेसमैन की बात करूं तो जो भी बिजनेसमैन होता है या एंटरप्रेन्योर होता है वो टैली का जो लुक एंड फील है, जिसको हम you I you x के बाद में, बारे में बात करते हैं, यूज़र एक्सपीरियंस के बारे में बात करते हैं, टैली का वो जो इंटरफेस है वो काफ़ी you know एक वो काफ़ी एक तरीके से ओल्ड फैशन्ड है और कोई ऐसा व्यक्ति जिसको अकाउंट्स का बैकग्राउंड नहीं है उसके लिए टैली समझना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। जबकि ज़ोहो अब एक न्यू एज प्रोडक्ट है, तो जो भी एंटरप्रेन्योर है जिसको अकाउंट्स का नॉलेज नहीं है उसके लिए ज़ोहो समझना बहुत ईजी है।
अगर हम उसकी विपरीत बात करें तो अकाउंटेंट्स टैली से हमेशा ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे बिकॉज हमने सालों से टैली ही यूज़ किया है और हम लोग बहुत कंफर्टेबल है, जैसे टैली के शॉर्टकट्स हमें आते हैं वगैरह वगैरह, और हमको पता है कि टैली कैसे चलता है, हमको कोई भी रिपोर्ट निकालनी है तो कैसे निकाल सकते हैं वगैरह वगैरह। लेकिन जोहो क्योंकि एक नया प्रोडक्ट है, क्लाउड बेस्ड प्रोडक्ट है, हमने ज़्यादा उसके ऊपर काम नहीं किया, तो कंफर्ट लेवल आने में थोड़ा सोचें। अगर एक बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम सोचें तो उसको क्या चाहिए होता है? उसको ये चाहिए होता है कि उसके बिजनेस में कुछ जो भी चल रहा है उसके बारे में उसको सही इंफॉर्मेशन मिलती रहे और रियल टाइम मिलती रहे। ये चीज़ टैली में मुश्किल है बिकॉज सबसे पहले एंटरप्रेन्योर उसको यूज़ करने के लिए कंफर्टेबल नहीं है, दूसरा टैली जैसा प्रोडक्ट मैक पे चलता नहीं है, और तीसरा डेस्कटॉप बेस होने के कारण उसकी जो एक्सेसिबिलिटी है वो उतनी इजीली नहीं मिलती, उसको, उसको नहीं मिलती। अगर उसको घर पे जा, घर पे बैठ के देखना है, अपने मोबाइल में देखना है तो थोड़ा कठिन होता है टैली के अंदर। लेकिन अगर वो वही एंटरप्रेन्योर अगर Zoho Books यूज़ कर रहा है तो उसको पता है कि वो अपना डेटा कहीं से भी देख सकता है, एक्सेस कर सकता है रियल टाइम बेसिस पे। और यही नहीं, क्योंकि जोहो में बुक्स के साथ वो इन्वेंट्री भी मैनेज करता है, पेरो भी मैनेज कर सकता है, अपनी मार्केटिंग सीआरएम के थ्रू मैनेज कर सकता है। तो बिजनेस का ओवरऑल एक जो व्यू है उसको एक ही स्क्रीन पे मिल सकता है, उसके पीसी पे कहीं भी कभी भी मिल सकता है। यही एक मेजर रीज़न है कि काफ़ी सारे जो नए एंटरप्रेन्योर्स हैं वो Zoho Books यूज़ करते हैं बिकॉज उनके लिए काफ़ी कंफर्टेबल है जोहो को समझना। अब मैं आपको सिंपल एग्जांपल दूं, अगर आपको जोहो से किसी को इनवॉइस बना के भेजना है तो आपको सिंपल वहाँ पे इनवॉइस बनानी है, कोई अकाउंटेंट की ज़रूरत नहीं है इनवॉइस बनाने के लिए, सिंपल फील्ड्स हैं और आप उधर से ही डायरेक्टली ईमेल कर सकते हो। ऑटोमेटिक रिमाइंडर्स आते हैं डेटर्स को कलेक्शन के लिए, आ, और ब्यूटीफुल ईमेल्स ड्राफ्ट किए जाते हैं। जो इनवॉइस का जो फॉर्मेट आता है वो भी कंपैरेटिवली काफ़ी सुंदर आता है। तो ये काफ़ी सारे छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसकी वजह से काफ़ी सारे बिजनेसमैन एंटरप्रेन्योर्स चूज़ कर रहे हैं कि वो अपने बिजनेस को Zoho Books में लेके जाएं। अभी हम अकाउंटेंट्स की बात करें, मैं जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है लास्ट दो साल का, मैं ये चीज़ समझ गया हूँ कि आज के दिन पे जो अकाउंटेंट्स हैं इंडिया में वो Zoho Books को लेके इतना कंफर्टेबल नहीं है। एक मेजर रीज़न ये है इसका कि नया प्रोडक्ट है, और दूसरा ये अगर हम Zoho Books यूज़ कर रहे हैं तो हमको हर एक चीज़ में प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, एज पर सिस्टम जाना पड़ता है, जो हमारे लिए काफ़ी, जो हमारे लिए कभी-कभी डिफ़िकल्ट इसके लिए होता है बिकॉज हम यूज टू नहीं है ऐसा एक प्रोडक्ट यूज़ करने के लिए। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे बिजनेसमैन इसको अडॉप्ट कर रहे हैं, तो एक समय आ गया है कि हम एज अकाउंटेंट्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इसको यूज़ करना शुरू करें और अडॉप्ट सीखें, कुछ नई चीज़ आ रही है उसको सीखें और अडॉप्ट करें चेंजिंग सिनेरियो में, बिकॉज टेक्नोलॉजी बहुत फास्ट ग्रो हो रही है। आज के दिन हम ज़ोहो में, ज़ोहो के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन आगे चल के काफ़ी सारे ऐसे टूल्स आएंगे, प्रोडक्ट्स आएंगे और लोग चाहेंगे कि लोग लेगेसी सिस्टम से निकल के न कुछ नई चीज़ अपनाएं, टैली को छोड़ के कुछ नई चीज़ें अपनाएं और ज़्यादा अपने बिजनेस को सिस्टमेटिक करें। इसके लिए हमको, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ये नई चीज़ को सीखें और उसको अडॉप्ट करें। और इसीलिए मैंने ये channel बनाया है। इस channel पे मैं ज़ोहो हम कैसे यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में अलग-अलग वीडियोस पोस्ट करूंगा। अगर आपको और इसके बारे में जानने की इच्छा है तो आप इस channel को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।